हाई बीटिफूल माई फैमिली तो आज की हम रीडिंग करने वाले हैं इसके लिए आप लोगों ने बहुत ही रिक्वेस्ट की थी कि इस पर पीका कार्ड रीडिंग कीजिए तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि क्या आप दूनों एक होगे ठीक है तो इस टॉपिक आज काड रिडिंग करें इस पर मैंने कलेक्टिब रेडिंग आ कि था तो आप लोगों ने बोला था कि इस पर हमें फिका काड या कार्ड रीडिंग बी चाहिए तो चलिह आज हम पिका काड रिडिंग पाइल नंबर वन ठीक है और कार्द्यान से आप लोग देखना और जो आपको अच्छा लगे जो अर्ट्रेक्ट करता है उसी को आप लोग चुनना ठीक है यह है पाइल नंबर टू जस्टिस और यह है पाइल नंबर थ्री देख रहा है ना तो तीनो ही पाइल में से कोई पाइल आप लोग चुनन लो ठीक है और उसके पाद जो है ना हम रिडिंग स्टार्ट करते हैं ठीक है आपको टाइम इस टाइम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप लोग उस ताइम पे जो है ना वीडियो स्किप करके देख सकते हो तो चलिए पाइल नंबर वन के साथ अपने रिडिंग स्टार्ट करते हैं तो है लोग नंबर वन जिन्होंने ये काड़ चूस किया है दल लवर्स का काड़ चलिए देखते हैं आप दोनों ये एक होगी कि नहीं ऐसे तो आप लोग एक होगे क्यो स्ट्रम फिल वाओ ठीक है तो ये वाली है आप बहुत अपने पर्सन से बहुत प्यार करते हो बहुत ही ज्यादा तो हम ये रिडिंग ऐसे करेंगे पहले हम पास्ट देखेंगे ठीक है आप दोनों की बीच में क्या हुआ क्या नहीं हुआ है ठीक है उससे आपको पता चले अपने पर्सन पर आप अपने पर्सन पर अपने अनर्जी यह जबाहर और अच्छे सब्सक्राइब तो हमारे पास पहला कार्ड है यहां पर दा गार्डियन फॉर ऑफ स्टोन का कार्ड है वाव देखो यहां पर दा लवर्स का कार्ड आ गया और यहां भी देखो टो आप लोग तो ध्यान लगाओ प्लीज आप लोग अर्च थीनिम्हे वर्स झाएं उसके बाद है एस अफ एर उस का काडड यहां पर मेरे पास एस आप वेचल इस आप इस आप है अजम्याव है जरूरतत पड़하게 मैं थोड़े देर बाद निकालूंगी क्योंकि मैं इतनी इनेडिस देख लूँ उसके बाद जाना मैं फ्यूचर के लिए कार्ड निकालूंगी ठीक है बॉटम ओफ देक्ट बैलेंस वाव बैलेंस का कार्ड आया है ठीक है तो चलो स्टार्ट करते हैं अपनी रिडिंग को कास्त दीख रहे हैं आप लोगों को अच्छे से तो आज का हमेरे टॉपिक है कि क्या आप दोनों एक होगे की नहीं होगे तो देखो मैंने कहा था जैसे कि हम लोग पहले पास्ट देखेंगे उसके बाद जहना हम धीरे धीरे करके फ्यूचर देखेंगे ठीक है पास्ट प्रेजेंट उसके बाद फ्यूचर तो पास्ट य कि जो है ना बहुत ही ज्यादा एक दूसरे से प्यार करते हो आप अपने परसन से बहुत ही ज्यादा प्यार करते हो देखो ये कार्ड भी मुझे यही बता रहे हैं कि आप दोनों ही एक दूसरे से बहुत प्यार करते हो दोनों ही एक दूसरे से attraction हुआ चाहत हुई चाहत बढ़ी ठीक है और दोनों में फिर प्यार हुआ ठीक है तो दोनों में ऐसा connection है जिसे आप फिल करते हो कि एक आत्मा हुआ आप लोग ठीक है जो अलग-अलग सरीर है लेकिन आप लोग एकी हो ठीक है तो ऐसा फील होता है उन्हें जब कोई तकलिफ होती है ना तब आप बहुत अच्छे से मैसूस कर लेते होके बहुत अच्छे से आपको मैसूस होता है और आपके पर्सन भी मैसूस करते हैं आपको जब भी तकलिफ होती है ना आपके पर्सन मैसूस कर लेते हैं उसको उन्हें पता चल तो आप क्या है कि आप दोनों जहना आप दोनों में आटूर प्रेम और उसके बाद शादी के सपने देखे गए तोनों ने सिब आगे बढ़े ठीक है और आप दुनों ही जो है ना अर। अपनी फैमिली की मरजि छाद्य करना चाहते है। तो हम लोग शादी करेंगे ऐसा नहीं था दोनों को कि हमा फैमिली राज़ि कोillas कभी हम शादी करेंगे ठीक है आपके परसन ने भी वैसे ही बैलेंस बना के रखा अपनी फैमिली के साथ भी और आपके साथ भी तो बहुत ही बैलेंस मुझे यहाँ पे दिखरा है ठीक है तो यहाँ पर ऐसी रही चीज़े दुनों में ही बैलेंस बना अब क्या हुआ कि यहां पर अचानक से कुछ ऐसा हुआ कुछ ऐसा हुआ मुझे क्लियर यहां पर कार्ट्स नहीं निकले हैं तो मैं नहीं बाता पारे कि क्या हुआ ठीक है लेकिन कुछ कुछ ऐसा हुआ जिस वज़ा से जो है ना दोनों अलग हो गए ठीक है दा हुड़ेड मैं कुछ अचानक चेंज़े जाएं जिससे आपके पर्सन जो है ना और आप अलग हो गए और दोनों ही सिंगल हो गए यहां पर थौट पार्टी सुचुशन मुझे नहीं दिख रही है तो मैं थौट पार्टी सुचुशन नहीं बोल सकती ठीक है तो यहां पर जो इन एडिस आई है ना वो मुझे बता रही है कि आप दोनों को बहुत तकलीफ हुई ऐसा ऐसा कुछ हुआ ना जिससे लगा ना कि सब जिस तबाह हो गया बहुत कुछ ऐसी प्रब्लम्स आएं आ बहुत भी जादा मिश्किल था बहुत जादा कटीं था सिं कोशिश करने लगें इनके सामने कुछ ऐसे चैलेंगे आए ना हो सकते हैं कि इनकी फैमिली नमानी हो आप लोगों में इस वज़ासे इनके सामने बहुत बहुत जो है यह ऐसी सिचुशन आई बहुत कंप्लेक्ट सिचुशन आई इनके सामने जिसको यह डील नहीं कर पाएं ठीक है और डिल ना कर पाने के कारण जाना आपके पर्षण ऐसे सिंगल सिंगल हो गए मतलब आपने उस वक्त उनको खुद से अलग कर दिया या उन्होंने खुद से आपको अलग कर दिया कुछ ऐसा सिचेशन रहा उस समय उनकी मजबूरी हो गई थी कि उनको जाना किसी एक क मुझे को कुगूल करना था ठीक है तो ऐसा है और ये मुझे और कार्ट के अएक के उस देखते हुए है तो मैं देखते हूं कि क्या प्रॉब्लम्स आई थी इन दोनों के लिख में जो अब यह नो कॉंटेक्ट में है या कॉंटेक्ट में भी है तो कोई परिशानी तो नहीं आ रहे हैं तो यहां पर जो है ना देखो कार्ट्स जो है ना कि अधि tutte यहां पर मैंने कहा कि मदर इससे ठीक है इनकी मदर की वजह से कुछ ऐसा हुआ है है कि मतर ने कोई घेम खेला है मतर्स नहीं कुछ ऐसा है या फिर इनकी जहना लाइड में कुछ ऐसा था था कि इनको मदर की बाते माननी पड़ी पड़ी इनका मिझे मदर का मदर इस्वी दिख़ए इस वजसे आप या लोगों नहें नहीं मान रहे हो और इस वजह से आप दोनों बहुत परेशान हो ऐसे जो होता ह stresses है हो घिके हैं कि आप डोनों शादि करना चाहते हो लेकल फवालों की प्रिब्लम इनकी बहुत ही ज़्यादा तकलिफ आपके परसन को भी बहुत हो रही है और खुद को हील करें आप भी खुद को हील करें कई नजाना अपने आपको संतवना दे रहे हो कि नहीं सब सही हो जाएगा सब सही हो जाएगा ठीक है तो अंदर से एक होता न कि जब वो चीजे हो रही है न तब आपको जग जोर के तोड़के रख दे रही है ऐसा कुछ हो रहे आपकी लाइफ में या हुआ है ठीक है लेकिन देखो अब आगे का क्या है आज का अमरा टॉपिक है ना कि क्या आप दोनों एक होगे तो यहां पर जो है ना देखो कार्च के नेड़ी तो मुझे बता रहे हैं कि हाँ एक होगे क्योंकि यहां पर टाइम चे चेंज होगा आपके फीवर में यह पॉस्टिफ चेंज आएंगे आप जैसा चाहते हो वैसा होगा ठीक है आप दोनों जैसा चाहते हो वैसा होगा अभी भी मुझे नहीं लगता है कि आप लोग यहां पे कुछ लोग तो मुझे लगता है कॉन्टेक्ट में कुछ लोग नह है ठीक है और आपने मेरे दूसरे चैनल पर वीडियो देखी कि नहीं आज मैंने त्री वीडियो अप्लोड किये हैं आज बोल रही हूं तो चलो लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगे आप दो देख लेना तो यहां पर जो है यह वाली प्रॉब्लम निकी मदर का प्रॉब्लम यह जो है न खतम होगा देखो यह आप ऐस आफ बोस का काड़ है एस आफ वेसल का काड़ है एस आफ यह से साहे हैं ठीक है तो तीनों ही मुझे पता रहे हैं कि यह बिंग लाएगा अपकी लाइफ में नया उजाला लाएगा जो आपने expect नहीं किया था ना वो चीज वो उजाला लेके आएगा ये जो time है ना ये change हो जाएगा ना 15 दिन में 18 दिन में 20 दिन में ये जब changes होगा ना तब आपकी life में ये जो है ना ये person आएगे और आप दोनों एक होगे आपकी उनकी ममा या फिर आपकी ममा नहीं मान रही हो ना तो वो मान जाएंगी ठीक है तो मानते हुगे मुझे दिख रही है यहाँ पे क्योंकि ये time change होने वाला है आप लोग पहले ही पुछेंगे कितना time लगेगा कितना time लगेगा तो मैं पहले ही बता देते हूं 18 दिन 20 द ठीक है इतना time लगने वाला है आपके person और आपको एक होने में मतलब एक commitment आपको मिलने में इतना time लग जाएगा ठीक है और यहाँ पे देखो आप दोनों में बैलेंस बनेगा दोनों ही बैलेंस बनाके चलोगे दोनों ही अगर बैलेंस बनाके चलते होना तो आपको बहुत आप दुनों अगर मिल के अपने परनने को मनाते होना कि अछा रहेगा तब प्रम我很 को म मानना कोई बड़ी बात नहीं है वो मान जायेंगे और करने करने कोई बड़ा है थीक को यह कि систем यहां पर दिख रहा है चल्लो और कre्ट से हूं पो निव बिगणिंग निव को एक फोदधेंग को नहीं तोनी को कि अधिक शूब्स तो नहीं होतें हो सब्सक्राइगे कब तक यह दूंवाレ कि खाल जय करना है कर देल May त्य js дома पर तरक्ट उरक्ट और यहां पर होने से क्यों नहीं रोग सागता फिकएअ आप दोणोे 5.9 का ? में लिखा ये एक होना यूनिवार्स आपको प्रोटेक्ट करेगी एंजिस प्रोटेक्ट करेंगी आपकी रिलेशंशिप को ठीक है तो आपको टैंशन लेने की जरुरत नहीं है ठीक है ना एकदम टैंशन लेने की जरुरत नहीं है ठीक है, पैंशन ही लेना है, आप लोग एप होने वाले हो, देखो, निव बिगनिंग का फिर काड आया है, दा वंडरेट गर का काड आया है, तो यह जो है ना, निव बिगनिंग को ही दिखाता है, निव बिगनिंग को ही बताता है, ठीक है, और आप दोनों के बीच में जो ह relationship है तो यह जो है ना जैसा कि मैंने कहा क्या कहा कि आप दोनों की बीच में जो है ना सारी चीजे बैलेंस होंगी और आप दोनों में travel होगा यानी कि जो है ना कोई यहां पर आप लोग का relationship distance relationship है इस वजह से जो है ना आपके और आपके person के बीच में दोनों ही travel करके लड़कों के लिए मैं क्या बोलू लड़के लिए के जाएंगे दूर बाराथ ठीक है तो आप दोनों एक होने वाले हो टेंशन नालो ठीक है एक होने वाले हो चलो इस काड़ से मैं देखती हूं और और क्या इनर्जीज हैं कब तक चीज़े सही होंगी कब तक इनके पॉर्शन आ जाएंगे यहां पर मेरे पास टू काड़्स हैं देखवा अगे मुन का काड़ आया है ना सारी चीज़े जो है ना यह चेंज होने वाली है और आपको जो डिजर्व करते हूँ वह मिलने वाला इन्वर्स आपको प्रोटेक्ट कर रहा है वाई इन्वर्स के तरफ से है आप लोगों का रिलेशन्टिप यह देखो एक्षन अब आपके परसंट जो है ना एक्षन भी लेने वाले हैं ठीक है तो एक्षन भी लेने एक्ष not one eight तो यहना। डेट्स कुछ special हो शकती है हो सकता है कि आप लोगों की गोते हैं वो सवेंटीन को हो हें ठीक है एर अजात तक आपकी मैरेश हो जाएı The । यह है और कुछ लोगों के लिए मुझे यहां पे 6 माई-जून का भी महीना लग रहा है कि माई-जून तक आप दोनों एक हो जाओगे ठीक है तो इतना टाइम लगने वाला है आप दोनों के एक होने में ठीक है ना तो चलो अब यहां ही पे हम रेडिंग्स खतम करते हैं क्योंकि हमें दूसरी भी पाइल के रेडिंग करनी है ना रेडिंग ज्यादा लंबी हो जाएगी तो यह रही आज की रेडिंग आज का जो हमारा टापिक था कि क्या आप दोनों एक होगे तो हाँ आप दोनों एक होगे ठीक है तो जिनको साथ रेजनेट करती है जिनको अच्छी लगती है प्लीज इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं नेक्स डिडिंग में तब तक के लिए बाई थे क्या है तो चल्ई स्टार्ट करते हैं तो यह एक journal reading है तो वैसे ही लेना आप लोग ठिक हो थिक है रह ज़各 और करते हैं डिडिंग को अपने आप कण पे दिखते हैं आप लोग प्ली जो है न लगा रही हूँन है अप लोग द्यान लगा प्लीज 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 इसिंवर्स काई में प्लीज इस इस आई में तो यह कड है हमारे पास क्या यह दोनों एक होंगे जो भी वीवर देख रहे हैं क्या यह और इनके पर्सन एक होंगे तो हम लोग जो है ना आपके पर्सन और आपके बीच जो है पिछली बाते हैं आया आप दोनों में क्या सुच्विशन रही हैं ठीक है और अभी क्या है आगे क्या होने वाली है यह सब हम देखेंगे ठीक है ना तो चलो देखते हैं तो मेरे पास अभी कार्ट्स हैं मैं इन कार्ट्स को देखती हूं मेरे पास है थ्री ओफ बोस का कार्ड उसके बाद है मेरे पास यहां पर दा पोल्स्टा उसके बाद है दा आर्चर और उसके बाद है मेरे पास यहां पर किंग ओफ बोस का कार्ड ओके और कार्ट्स की मुझे जोलत पड़ेगी तो मैं अभी यह कार्ट्स निकाल देती हूं क्या यह दुन्हों एक होंदे पेज आफ बोस का कार्ड है एट और सिक्स आफ बोस का कार्ड है टू आफ बोस ओंके आ यहां पर है seven of arrows का card so कोई तो है जो अभी बहुत तकलिफ में है बहुत पेंड में है आप या फिर आपके person ठीक है जो कि bottom of the deck ही मुझे बता रहा है कि बहुत ही पेंड में कोई ना कोई तो है दोनों में से कोई एक पेंड में है ठीक है तो energy वाइस वर्सा होती है इसलिए मैं दोनों की ही इसलिए मैं बात बता रही हूं और जिनके साथ resonate नहीं करती है वह दूसरे वीडियो पे दूसरा वीडियो देख ले ठीक है तो चलो यहां पे मैं पहले आपको साइन बता देती हूं मैं element बताती हूं आप लोग साइन देख लेना यहां पर है यह एलिमेंट है और fire elements है water element है तो यहां पर देखते हैं कि क्या आप और आपके पॉर्षन एक होगे कि नहीं होगे तो यहां पर कर्ट की एनर्जी मुझे बता रही है कि किसी को जो है ना देखो एक तो पहले ही आप लोग जो है कि ना इसी को आप की परसं इन जाए का न हचाए घ्रेंड हो जाए तो किसी को जाना यह इन स्कुर्ण है ठीक है और यहां पर वह है आपको जो है ना आपकी लाहित में कुछ ऐसा हुआ है ऐसे कुछ मुझे सिचुशन दिखाई नहीं दे रहे कि अभी आप लोग नो कॉंटेक्ट वाली सिचुशन उतनी है नहीं उतनी लोगों के लिए मुझे दिखने ही रही है हाँ सैड वाली इनेर्जी है क्योंकि यहाँ कार्ड मुझे बता रहा है और कि यह कौ भी मुझे यहीं बता रहा रहा कि यह जहना यह सैड है ठीक है बंदे हुए खुद को इतनी अंधी क्लीं तंक हो रहे हैं इतने पमें हो कोई रास्ता सोज करेरन नहीं हो रहा है और आप या फिर आपके पर्सन यहां पर बहुत ही ज्यादा जो है ना एक कहता है कि कभी-कभी ऐसी सोच हो जाते है ना निगेटिव सोच हो जाती है कि ऐसा लगता है आपको कोई मजबूरी है जिससे वह निकलना चाहते हैं लेकिन निकल नहीं पा रहे हैं तो यह वाली भी एनर्जी है और देखो यहां पर और कार्ट के अनर्जी मुझे बता रही है कि आपको कहीं है आपके दिल में एक आस का दीपक जल रहा है मतलब की उमीद का DEEPAK उमीद का दीपक जो है न वह जल रहा है आपकी आपके मन में आपके दिल में आपको ऐसा लग रही हना की नहीं हम दोनों एक दुसरे के लिए बने हैं तो हमें कोई अलग नहीं कर सकता हम दोनों एक होंगे ही होंगे ठीक है तो आपकी ऐसी वाली फिलिंग है ठीक है ऐसी वाली फिलिंग रही आपकी और आप इसी होप के साथ ही आगे बढ़ रहे हो अभी अभी भी आप आगे तो नो ठीक है। लेकिन इहां पर मुझे थॉर्ड पर्टे इंवाल्मेंट तो उतनी नहीं दीख रही है, फैमिली हो सकती है। क्योंकि आपके परसन थोड़े जो है ना family loving person है, फैमिली से जादा इनको तो आप क्या है कि आगे बढ़ रहे हो दीरे दीरे अपनी अपने दिल में आज का दीपक उमीद का दीपक जलाए हुए ठीक है और आपको पूरा यकीन है कि हम दोनों ही एक हो जाएंगे हम दोनों में कुछ नहीं होगा हम दोनों को कोई अलग ही नहीं कर सकता ठीक है आपके पूर्सन बहुत प्यार करते हैं आपसे बहुत ही जादा प्यार करते हैं दोनों में ही कनेक्शन जो है ना डीप कनेक्शन है आपके पूर्सन इतने जुड़े हुए है ना आपसे कि आपके बीना कुछ नहीं है ऐसा उन् मिलती है प्लीज इस कमेंट बॉक्स में जरूर मुझे बताना ठीक है तो यहां पर बहुत ही लविंग प्रसनाल्टी मुझे दीख रही है आपके पॉर्शन की आपकी दोनों की जो है ना दोनों में ही दुसरे से जो है ना एक होता है ना की गॉड गिफ्टेड वही आपको मह मेरी नसीब से आया मुझे मेरा परसन मिला आना वहा है अ मैंने कुछ अच्छा किया है तब ही जाके परसन मुझे मिला है ठीके तो इनको बहुत ही प्राउड में फिल होता है आपको लेकर कर ठीक है आप दोनों का रिलेशन सिप डिस्टेंस रिलेशन सिप हो सकता है वे कि दोनों हिए इकवल है प्यार में मुझे बता रहे है कि आपके और आपके परसुन के बिश हो सकतह है इस डिफ्रेंस है आप distance relationship तो है ही और क्या है कि आपके person और आप दोनों चाहते हो शादी करना लेकिन क्या हो रहा है कि problem सारी है थोड़ी बहुत problem सारी है जिस वज़े से आप उदास हो जा रहे हो और आपको लगता है कि हाँ आप जो है न अगे बढ़ना चालें अपनी ने ने बिगिनिंग करना चाहें के हैं और दिर आपके दिल में जो है ना वो एक उमीद का दिया जल जाता है कि नहीं सारे सब सब चीछ सही हो जाएगा और हाँ मैं और मेरा पर्षण एक होंगे ठीक है तो देखो यहां पर शिक सब बोस का भी काड आया है ठीक है और यह काड मुझे बता रहा है कि आपके पर्षण एक्शन लेने के मूड में है यह कोई जो है ना आपके पर्षण डिसीजन भी लेना चाहते है कोई स्ट्रॉंग डिसीजन ऐसा डिसीजन जो आप दोनों के लिए पॉजिटिव हो ठीक है यह जो डिसीजन जो पहले नहीं ले पा रहे थे ना जिसकारण से नहीं ले पा रहे थे वह अब यह डिसीजन लेने के मूड में हैं यह अगर इनके रास्ते में कोई आता आना तो यह उससे लड़ भी लेंगे दुखो यहां पे यह उनको जो लड़ लेंगे अपने मायंड से अपने दिमाग से जो है ना यह इतना दिमाग से लाएंगे ना कि उनको हरा के ही मानेंगे बहुत ही creativity है इन में आपके person जो है ना बहुत ही ज़्यादा जो है ना सपने देखते हैं आपके आपके साथ सपने साजन के ठीक है तो बहुत ही ज़्यादा सपने आते हैं आप दोनों को ही आते होंगे एक दूसरे के साथ ठीक है और यह जो person है ना यहाँ पर इनको चाहिए आपके साथ शादी ठीक है two of boss का कार्ड भी मुझे बता रहा है three of boss का कार्ड भी six of boss का कार्ड भी मुझे यह बता रहा है कि आपके साथ इनको जो है ना marriage चाहिए तो आप दोनों तो एक हो गई क्योंकि दोनों ही चाहते है एक दूसरे के लिए डिस्टेंस डिलेशनसिप है इसलिए आपको लगता है कि नहीं शादी नहीं हो पाएगी आप लोगों का इंटर कास्ट भी मुझे दिख रहा है कि दोनों की अलग-अलग है और यहां पे और यहीं सोच के जो है न आप लगदुखी हो जा रहे हो सैड हो जा रहे हो कि नहीं नहीं हो पाएंगे तो तो निगेटिविटी क्यों निगेटिव मैं तो हमेशा बोलते हैं कि आप लोग पॉस्टिव रहो पॉस्टिविटी प्याल आओ ठीक है अपनी पर्षन को पॉस् मैनिफेस्ट ऐसे करते हैं कि हम दोनों अब खुश हैं हमारी लाइफ में कोई प्रॉब्लम्स नहीं हैं हम दोनों बहुत खुश हैं एक दूसरे के साथ थैंक्यू यू यूनिवर्स थैंक्यू सो मच ठीक है ऐसे मैनिफेस्ट करते हैं और वो भी जो है न रात को आखे पर फिर शाम peng कार्ण का देखों दोनों ही कार्ण मुझे बता है कि आपके पर्सन आएंगे वापस और आपकी लाइव में कुछ ऐसा होगा ना कि जादो ठीक है अचानक से चीजे बन बदल जाएंगी ठीक है अचानक से ही यह सारे चेंज को यह मना लेंगे इंटर कस्ट मेरेज करने के लिए यह मना लेंगे कास्ट अलग-अलग है तो क्या हुआ आज भी लोग कास्ट को मानते हैं बहुत ही मतलब यह वाली बात है ठीक है तो चलो कास्ट प्रॉब्लम होगी तो कास्ट प्रॉब्लम जो है ना मुझे हटती हुई यहां पे दिख रही है और यहां पे देखो दोनों ही काट मुझे पॉस्टिव ही बता रहें कि आपके पर्शन फोकस कर रहे हैं उनको पता है कि कैसे मुझे मैंने बोला ना कि लड़ने के लिए तैयार है देखो यह भी लड़ने के लिए तैयार है यह भी लड़ने के लिए दोनों ही काट मुझे बता रहें कि यह आपके लिए किसी से भी लड़ जाएंगे आपके पर्शन जो कहना किसी से भी लड़ जाएंगे इनको कोई फर्क नहीं पड़ता है कि तो मुझे जस्टिस ही मिलना चाहिए ठीक है इसलिए चाहिए आप यहाँ पे आपके साथ कुछ ऐसा होगा आप तो मैनिफेस्ट भी कर रहे हो मैं तो यह भी देख पारे हूं कि आप मैनिफेस्ट कर रहे हो अपने परसन को अपनी शादी के लिए आप मैनिफेस्ट कर रहे हो बहुत दिन से manifest कर रहे हुआ आप और यह manifestation जायना यह fulfill होगी और आपकी लाइफ में abundance आएगी देखो six of boss का कार्ड है abundance जो खुशिया आप चाहते हो अपने person के साथ वो खुशिया आपको मिलने वाली है आपके person आपके पास आने वाले है ठीक है और आपके लिए वो stand लेंगे सबसे बड़ी बात है वो आपके लिए stand लेंगे उनको आपके साथ success चाहिए अपने relationship में success चाहिए आपके साथ चाहिए कोई और नहीं चाहिए इन है यह तो सबसे बड़ी बात है ना थोर्ट पर्टी involvement उतनी है नहीं है तो family है और कोई तो है नहीं यहाँ पे ठीक है तो यह जो है ना person action लेंगे और जो है ना आपकी जितने भी विशेश है ना जो भी अपने विश्मागी है ना इस person के साथ इनके लिए इतना मेनिफेस्ट के आई इतनी प्रात्नाई किया ना वो सब complete होती हुई मुझे दिख रही है सब की सब complete होगी ठीक है सब की सब एक नहीं सब happy family, loving husband, wife वो सब आपको मिलने वाला है ठीक है अपनी life में तो आप लोग इतना tension मत लो आप दोनों एक होगे ठीक है दोनों को एक होना है यह destiny है destiny ही आपको मिलाएगी ठीक है यहाँ पर destiny का मुझे दिख रहा है कि destiny ही मिलाएगी आपको तो आप लोग इतना tension में मत रहो आपके साथ ही justice होगा आपके साथ अन्याय नहीं होगा ठीक है आपको justice मिलके रहेगा ठीक है ना तो यहाँ पर और चलो अब देखते हैं कब तक आप लोग एक होगे यह देखते हैं यह दोनों कब तक एक होंगे जो भी वीवर देख रहना अपने portion के लिए और इनके portion कब तक एक होंगे तो यह काड मुझे निकला है नाइट आफ बोस का काड है मैंने कहा है आपके person बहुत चलाक है यह चलाकी से सारे चीजी जो है ना दिमाग लगा लगा के यह ना यह दिका लेंगे ठीक है बहुत दिमाग लगाएंगे आते हैं यह आप से लड़ते हैं बहुत बुस्सा आता आइनको मुझे देख रहा है देख रहा है मुझे कि इंगो गुस्सा हाता है पर यह आते हैं लड़ते हैं आपसे जगड़े होते हैं आप लोगों में कोई ना प्यार वाले जगडे हैं टेंशन आलो आप लोग ठीक है तो कब तक तक हो गया आप लोग मुझे फर्वरी तक का चांसेस दीख रहा है फर्वरी ठीक है फर्वरी तक का चांसिस मुझे दिख रहा है कि फर्वरी तक आप लोग दो है जो है ना दोनों शादी कर लोगे एक हो जाओगे आप लोग दोनों फर्वरी और कोई-कोई जो है ना यहाँ पे जून तक किसी किसी के लिए यहाँ पे जून तक का टाइम प्र यहां पर nine number by 11 number भी तो किसी किसी के लिए ... न Premiere भी हो सकता है ठीक है। यह वाला November भी हो सकता किसी-किसी के लिए। तो इतने टाइम हैं जो हैं ना आपके person और आप दुनों one that are all Bakler इतनी problems, वह ब्रॉलीर होगी और आप दुनों बहुत TH mister रहने वाले हो आपकी लाइफ आप दोनों के साथ आप दोनों का फ्यूचर बहुत ब्राइट होने वाला है ठीक है दोनों बहुत खुश रहोगे ठीक है तो रीडिंग को अब हम यहीं पर समाप्त करते हैं क्योंकि हमें एक और पाइल को देखना है ना तो यह रही पाइल कि वाओ ना तब आप लोग आओ और मुझसे बात ही करो कुशन्स पूछो ठीक है ना तो मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में तब तक के लिए बाई है हाई पाइल में त्री सो जिन होने यह दो वर्ल्ट का कार्ड चूस किया है चलिए अब हम देखते हैं कि आप और आपके पॉर्षन एक होगे कि नहीं होगे ठीक है तो एस टापिक पर हम रिडिंग करते हैं तो लिए आप लोग धड़ी स्टेस पाइपस काट है सिसली तो यहां पर मेरे पास काट है करीन आफ नचेज दर्च मुझे बहुत अच्छे मिल रही है और मुझे वाइपस 200 बहुत अच्छे configurator ओके यहां पर दव मून ओके टेन ऑफ बोस का कार्ड है वाव दसन ग्रेट ग्रेट एस ऑफ एरोस उसके बाद है मेरे पास नाइन ऑफ वैसल्स ओके तो जो रत पड़ी तो और हम कार्ड्स निकालेंगे बॉटम अफ दडेक देख लिए हैं सेवन अफ स्टोन का कार्ड है बॉटम अफ दडेक ठीक है ओके तो यहां पर साइन में बता दू आपको अफ प्लोक साइन आप लोक को पता होगा देखो यहां पर वाटर अलिमन्ट है फाइर अलिमन्ट है यहां पर और अलिमन्ट पहले बात ने करेंगे आपके पर्सन और आपके बारे में किया क्या हुआ क्या क्या नहीं हुआ और उसके बाद जो है न प्रिजेंट में क्या है फ्यूचर में क्या होगा ठीक है तो फ्यूचर के लिए मैं बात में कार्ड निकालूंगी तो पहले हम यह देखते हैं ठीक है तो देखो यहां पर जो है ना energy is three of vessels का card है तो यहां पर आप दोनों देखो आपके या फिर आपके person की life में जाना बहुत सारी problems चब रही हैं बहुत सारी responsibilities किसी के उपर दोनों में से किसी के उपर जाना बहुत सारी responsibilities हैं जिसको जो है ना आप लोग निभा रहे हैं या फिर आपके पर्सन निभा रहे हैं यह मुझे आपके पर्सन की एनर्जी दीख रही है कि आपके पर्सन बहुत ही ज्यादा परेशान हैं इनके उपर इतनी सारी जिम्मेवारिया हैं ना कि इसको यह जेल नहीं पा रहे हैं इसको इनको निभाना ही है न चाहते हुए भी इनको निभाना या बस बंदे होएं निभाना या तो निभाना है ठीक है और देखो प्यार तो बहुत करते हैं यहां पे आपके पर्सन जो है ना क्वीन ओफ वेसल्स का कार्ड है तो आप भी बहुत ही ज्यादा जो है ना अपने पर्सन से बहुत प्यार करते हो और आप भी आपके पर्सन भी आपसे बहुत प्यार करते हैं आप बहुत ही आप बहुत ही cute लगते हो बहुत ही जो आता है ना कि मैं तो marriage करूंगा इन ही से ठीक है ना यही है मेरे सपनों की रानी ठीक है तो ऐसी है energy ठीक है ना तो यहां पर आपके person से आपकी शादी होगी की नहीं होगी आप दोनों एक होगे की नहीं होगे तो लग तो नहीं रहा है काड्स कुछ अच्छे नहीं आए हैं यहां पर है ना अरे एक तो होगे ना देखो यहां पर त्री आप वेसल्स का काड्स है यहां पर यह है क्या दिखा रहा है कि हां शादी होगी 6-7 ऑफ बोस का काड्स है यह भी मुझे बता रहा है कि अब जहना आप लोगों के रिलेस्टेंसिप में जो चीजे थी ना एकदम क्लियर होगी जो भी इन्होंने मिस्टेक की या फिर आपने मिस्टेक की आप दोनों में कोई नेकर सिंश्टेंडिंग ठी दोनों एक दुसरे को नहीं समझे या फिकिसी और ने क्लियर्ड की है तो वह सब बादल हटते हुए मुझे यहां पे दिख रहे हैं और यहां पे देखो ये टाइम जहना ये एक change होने वाला है धीरे-धीरे और ये positive changes होंगे जो भी changes आ रहे है वो positive changes होंगे तो आपके person क्या करने वाले हैं अब? तो पहले तो हम अभी बात करते हैं कि इनके मन में क्या चल रहा है तो इनका मन जो हो रहा ना कि । फाले तो मुझे शादि करने हैं इन से आप भी इनसे शादि करना चाहते हो जो लिए को दोनों ही एक दुसरे से लपकरते हो देखो यहां पर 9 of vessels का card है ना और यह card भी Queen of pharaohs का card है ego है ठीक है आप या फिर आपके person में ego है और यहां पर आपके person चाहते हैं कि आप उन्हें offer करो ठीक है आप उन्हें offer करो marriage का और आप अपने efforts लगाओ क्योंकि वह समझते हैं कि इनको कोई feelings है नहीं या फिर आपको लगता होगा आपके person के लिए कि इनको कोई feelings है नहीं यह मुझे शादी नहीं करना चाहते हैं ठीक है यह आपके crush भी हो सकते हैं ठीक है ना तो यह है और मुझे दिख रहा है कि आपके person उम्र भर का साथ चाहिए जिन्दिगी भर का साथ चाहिए क्योंकि Ace of Eros का भी कार्ण है तो यह भी मुझे यहीं बता रहा है कि इन्होंने बहुत सारे सपने देखे हैं जो इनको आपके साथ complete करना है ठीक है आपके साथ ही जैना अधार को आगे बढ़ना है देखो यहां पे कोई को है ना जो की बहुत ही ज्यादा दुखी है यह आपकी रेणी हो सकते है या फीर आपके ४ोर्सिंदे करना करया है देखें रहा है बनी कर दो अधोम आवजा बता होंने को यह जंब क deswegen है कोई तो है जो पीन में है बहुत तकलिट में है के लिए हो करते हैं Curtak लिए कर रहा है निकाल की कोशिश कर मैं झालने की कोश़िश कर रहे है कोई-अपरäreंध कि दो मैं हो जाएगा ओल रहा है ंने यह रहा है आप बहुत बीजी है कि आप लोग एक होगे क्सीजी के यह न यहां पर रिस्पॉंस्विटिस को निभाते हुए आपके पर्सन मुझे दिख रहे हैं तो यह थोड़ पटी उनकी फैमिली हो सकती है ठीक है ना यह अब आप लोगों का नियू बिगनिंग होंगा नियू बिगनिंग स्टाट्ट है अप अब कि शुरू हो ने स्टाट हो गई है नहीं इस अब कर्विलेशनजीप में अब कर सक्योंदरल में पॉड्सल संट के इस्टांव तочно और वो प्लियरिटी जैसे जैसे होती जाएगे न वैसे वैसे आपके पॉर्टस न आपकी तरफ आते जाएँगे और क्या होगा कि आप दोनों जो है न एक हो जाओ गए शादी हो जाएगे आपकी देखो यहां पे यह सीधे कार्ड पहला ही कार्ड मुझे निगला यह त्री आपके लिए पर्शन के लिए तो यह आपके पर्शन क्या करेंगे यह प्रपोजल देंगे और आप दोनों की शादी हो जाएगे देखो यहां पे दसन का कार्ड आ गया मतलब सब चीज हो गया पॉस्टिफ ही है आप लोग का रही उनियन होना है देखो दो वील कार्ड आपनों चुना था ना तो यह कार्ड मुझे बता रहे कि आप लोग का री उनियन होना है आपके पर्शन के साथ आपका री उनियन होना है कहीं नहीं जाएगा यह कनेक्शन स्ट्रॉंग है आप लोगों का बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉंग है ठीक है आपके पर्शन जह केसे हूँ आपको आपके लिए कोई नहीं ले पार हैं लेकिन वे लेंगे क्योंकि इनको पिर एकशली आते ही और बिरीन आ जाएगी तो इनको प्ला ढ़ल की चलो अब तो मुझे ना शादी करने इंच यह दोनों यहागी हो गए तुम no mm नवंबर परिशानी तो थोड़ी बहुत आएगी लेकिन ज्यादा नहीं ज्यादा मुझे परिशानी आती हुई दीखने ही रही है थोड़ी बहुत परिशानी आएगी ठीक है तो उतना अटेंशन नहीं लेना है लेकिन साधी बहुत अच्छी रहेगी आपकी आप दोनों का साथ ज्याना यह इनुवर्स की तरफ से देखो एक बैलेंस बनेगा ग्रीन मैन है यह आपके परसम ज्याना अब बैलेंस बनाके रहेंगे आपके साथ जगरते थे ना ल से लिए आएगी ना देखो दीरे दीरे जोई एक क्लियरेटी क्यों आ रही है क्योंकि यह बैलेंस बनाना चाहते इनको अपनी गल्तियों से जहना इनको सीखने का मौका मिल रहें यह कुछ ना कुछ जो है जरूर सीख रहे है आपके परसम बहुत क्रियेटिविटी है इनक जरना पर ज़रना है और जानता थीक है तो आपके साथ बैलेंस बालेंस ब्ने वाला है और देखो यहां पर दो क्या को होगने बोलो विल दोनों कहीं क्या है अब दोनों एक दुसरे के लिए बने हो ठीक है आप दोनों एक होगे सिक्षा यह दोंगा कार्ट्स में आए हैं दोनोंगे निकालेना मैंने दो डेक्स यह आपने पाइल चुना थ्लnet आप यह अभी मेंने निकाला तो यह द्लाया कार्ट यह कीछा है डेस्टिणी की के तरफ है। यह है। यह इन्वर्ट की तरफ से आप दोनों का साथ है और आप दोनों एक होगे। ठीके। यह समय का पहे जह जो है आना यह घूंबने वाला है। कुछ लोगों कि इसनौ अपर में शादी हो जाएगे को तुछ लोग जयना हिसनौ अमर में लुकम क्यों कि और उसकी बाद क्या है मतलब कब तक मतलब तक शादी नेवंबर तक ही दो रहे नहीं के सी को लगए गाना कि मेरा पॉरसन कहीं और ना चला जाए इतने दीन से में दूर हो ना तो कहीं मैं परसन मुझे ही छोड़के ना चला जाए तो इन फरवरी तक जनवरी तक किसी किसी की शादी हो जाएगी आप लोग दोनों एक हो जाओगे फरवरी यहाँ पे यहाँ पे एट है तो अगस्त अगस्त नवंबर फरवरी जो है ना यहाँ पे अप्रिल भी दीख रहा है तो इतने टाइम में जो है ना आप दोनों की शादी हो ज आप दोनों में कुछ मुश्कीले आएंगी ठीक है फैमिली प्रॉब्लम उनकी मुदर के तरफ से थोड़ा सा इश्यू मुझे दीख रहा है थोर्ड पार्टी सुच्वेशन कुछ है यहां पर लेकिन कोई ना यह धीरे-धीरे एनर्जी चेंज होंगी और कुछ ना कुछ जो उनों कोई कोशिश करनी पड़ेगी तब तभी जाके जो है ना यह आप लोगों का रिलेशन्जिप का निव स्टार्ट अप होने वाला है यह निव बिगनिंग होगी ठीक है ऐसा है ना कि लगता है ना कि नहीं हो पाएंगे हम दोनों एक तो वह ऐसा नहीं सोचना है निग कर दोनों निगेटिविटी है और आप परसन भी कहीन सोच ने लगते हैं और वही सोच को ना इनको टैंशन होती है देखो आप वही सोच सोच को जो है ना इनको टैंक्शन हो जाती है और उसके बाद आपके परसुन बस लगता है कि अब अब तो खतम हो गए सारे चीज ठीक है तो ये निगेटिविटी को दूर करो और निव बिगनिंग करने के बारे में सोचो मैंनिफेस्ट करो देखो तो आपके आपकी मेनिफेस्टेशन जो है ना ये काम करेगी ठीक है तो आप दिल से मेनिफेस्ट करो कि हाँ मेरी शादी मैं और मेरा परसन एक हो जाए ठीक है मेनिफेस्ट करो कैसे मेनिफेस्ट करते हैं तो रात को जब आप लोगे कांत रहोगे अकेले रहोगे आखे बं कि मैं और अपने परसन हम दोनों अब एक साथ है हम दोनों ने शादी कर ली Bite है और हम दोनों बहुत खुश है हम दोनों की शादी कर ले यहीं अब सबस्क्ति क्जिकना के आपकी शादी हो पाए जो भी ये problem सारी हैं ना वो सारी problems दूर हो जाए और आप दोनों एक हो जाओ ठीक है तो जो भी परिशान्या है वो सारी दूर होंगी बस आप पर refresh करो प्राथनाएं करो ठीक है ना समझ में आया मैंने क्या कहा हो है रीडिंग को अब हम यहीं पे खतम करते हैं जिनको प्रस्टनल लिडिंग लेनी है कि वाट्ससप नमबर पे कांटेक्ट कर सकते प्र्सणल रिडिंग फ्री है तुटेया की के उसके वह पेट रुडिंग रिडिंग होती है ऑर यह प्रूण पयुड आपको सारा ओंपो गिद्ध करना है चैर्टो नइस वह पूंटेक्स करें ने स्क सावखныने वह फूर आप को ौरिसरोत की तब तक हसते रहिए मुस्कुराते रहिए मिलते हैं नेक्स रेडिंग में तब तक के लिए बाई